धर्म ग्रंथों, वेदों और पुराणों में कुल 84 लाख योनियों के बारे में बताया गया है। 84 लाख योनियां अर्थात सृष्टि में पाए जाने वाले विभिन्न प्रकार के जीव जंतु, इन्हें दो भागों में बांटा गया है, जिनमें पहला योनिज और दूसरा आयोजित है। इसके अतिरिक्त स्थूल रूप से प्राणियों को तीन भागों में बांटा गया है, जिनमें जलचर, थलचर और नौचर प्राणी होते हैं। पद्म पुराण के एक श्लोक में इनके बारे में विस्तार पूर्वक बताया गया है। तो मित्रों, आप भी इन 84 लाख योनियों के रहस्य को समझना चाहते हैं तो आज की इस प्रस्तुति में हमने आपको यही जानकारी दी है। 84 लाख योनियों का रहस्य। हिंदू धर्म की मान्यता के अनुसार जीवात्मा 84 लाख योनियों में भटकने के बाद मनुष्य जन्म पाता है। अब सवाल कई उठते हैं। पहला यह कि ये योनियां होती क्या हैं। दूसरा यह कि जैसे कोई बीज आम का है तो मरने के बाद तो आम का ही बीज बन जाता है, तो फिर मनुष्य को भी मरने के बाद मनुष्य ही बनना चाहिए, पशु को मरने के बाद पशु बनना चाहिए। क्या मनुष्य की आत्माएं पार्श्विक योनि में जन्म नहीं ले सकती? कहीं ऐसा तो नहीं कि 84 लाख की धारणा महज एक मिथक है। तीसरा सवाल यह है कि क्या सचमुच ही एक आत्मा या जीवात्मा को 84 लाख योनियों में भटकने के बाद ही मनुष्य जन्म मिलता है? आइए इनके उत्तर जानते हैं। पद्म पुराण के अनुसार जलज नौ लक्षाणि स्थावर लक्ष्य विमाशति कृमिणो रुद्र संख्यक पक्षीणाम 10 चतुर लक्षाणि मानव। इस श्लोक का अर्थ है कि जलचल प्राणी 9 लाख, स्थावर अर्थात पेड़ पौधे 20 लाख, सरीसर कृमि का मतलब है कीड़े मकोड़े 11 लाख, पक्षी नौचर 10 लाख, स्थलीय थलचर 30 लाख और शेष 4 लाख मानवीय नस्ल के। इस तरह से योनियों की कुल संख्या 84 लाख बताई गई है। मनुष्य की योनि में कब मिलता है जन्म? पुराणों में कुल 80 लाख योनियों में मनुष्य की योनि सर्वश्रेष्ठ बताया गया है। मान्यता है कि एक आत्मा का कार्मिक के अनुसार 30 लाख बार वृक्ष की योनि में जन्म होता है। इसके बाद 9 लाख बार जलचर प्राणियों के रूप में जन्म लेता है। 10 लाख बार कृमि योनि में, 11 लाख बार पक्षी की योनि में, 20 लाख बार पशु की योनि में जन्म लेने के बाद अंत में कर्मानुसार गौ का शरीर प्राप्त करके इसके बाद आत्मा को मानव की योनि में जन्म मिलता है। इसके बाद उसे पितृ या देव योनि प्राप्त होती है। यह सभी क्रम कर्म अनुसार चलते हैं। जब आत्मा मनुष्य योनि में आकर नीच कर्म करने लगता है तो उसे नीचे की योनियों में जन्म मिलने लगता है, जिसे वेद पुराणों में दुर्गति कहा गया है। तो मित्रों, यह था वेद पुराणों के अनुसार बताया गया 84 लाख योनियों का रहस्य, जो कि आज हमने आपको इस प्रस्तुति में बताया है। दोस्तों, मैं आपसे एक विनम्र निवेदन करता हूं कि अगर आप वाकई में भगवान कृष्णा जी को अपने दिल से मानते हैं तो इस video को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एवं कमेंट बॉक्स में लिखिएगा जय श्री कृष्णा।